कल का मार्केट कैसा रहेगा, कल market gap up gap down या फिर फ्लैट खुलेगी, जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहें। तो फटाफट से लाइक कर दें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल बिना भूले जरूर क्लिक कर लें। अब चलिए कल का ट्रेड प्लान करते हैं, बिल्कुल ध्यान से देखना। आप लोगों में से बहुत सारे ऐसे ट्रेडर होते हैं जो कि बिल्कुल ही अनपढ़ होते हैं, उनको कुछ पता ही नहीं लगता है। जो लोग फेक चीजें दिखाते हैं उन पे विश्वास करते हैं, जो लोग सही चीजें बताते हैं उन पे जरा सा भी विश्वास नहीं करते हैं, बिल्कुल ही अनपढ़ होते हैं। अब चलिए बिना देरी करते हुए कल का ट्रेड प्लान करते हैं। तो देखिए दोस्तों, आज के दिन nifty50 के अंदर क्या हुआ, आज के दिन nifty50 gap up opening हुई और उसके बाद आप लोग देख सकते हैं एक रेंज बना करके फंस गई थी। तो जिन्होंने यहां पर कॉल और पुट बाय किए होंगे वो यहां पर अच्छी तरीके से लॉस के अंदर आ चुके होंगे, क्योंकि उन लोगों को यहां पर सीखना कुछ नहीं है, सिर्फ यहां पर क्या करना है, सिर्फ गैम्बलिंग करना है, ठीक है। अब जो nifty50 के अंदर इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है ये वाला लेवल, जो कि लेवल होगा 19,380 का। अब मान लीजिए अगर कल के दिन फ्लैट खुलने के बाद और इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट करती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि अगला लेवल होगा 19,420 का। अब मान लीजिए अगर कल के दिन nifty50 इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोग यहां पर हड़बड़ी के अंदर कॉल की एंट्री ना ले, नहीं तो आप लोग यहां पर अच्छे से लॉस के अंदर आ सकते हो। बिल्कुल ध्यान से सुनना, यहां पर आप लोगों को कैसे एंट्री लेना है। जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेस करने आती है और बुलिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और सिर्फ 50 पॉइंट टारगेट के लिए जा सकते हैं। अब जो हमारा इंपॉर्टेंट सपोर्ट निकल के आ रही है nifty50 के अंदर वो है ये वाला लेवल, जो कि लेवल है 19,290 का। अब मान लीजिए अगर कल के दिन nifty50 इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुलती है, जिसकी चांस बहुत ही कम है, मान लीजिए अगर यहाँ पर 1% अगर कल के दिन गैप डाउन खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोग यहाँ पर पुट की रिस्क ना ले, नहीं तो आप लोग यहाँ पर ट्रैप के अंदर फंस सकते हो। अब मान लीजिए अगर कल के दिन nifty50 फ्लैट खुलने के बाद और इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक डाउन कर देती है, जो कि लेवल है 19,320 का, तब आप लोग यहाँ पर सेफ पुट बाय कर सकते हैं और ये टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि एक स्कैल्पिंग होगा यहाँ पर ट्रेड। अब जो बैंक निफ्टी के अंदर इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस निकल के आ रही है, फर्स्ट रेजिस्टेंस निकल के आ रही है 44,600 का, सेकंड रेजिस्टेंस निकल के आ रही है 44,690 का। अब मान लीजिए अगर कल के दिन बैंक निफ्टी फ्लैट खुलने के बाद इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और ये टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि लेवल होगा 44,690 का। अब मान लीजिए अगर कल के दिन बैंक निफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेती है, जो कि लेवल है 44,600 का, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर जल्दबाजी के अंदर कॉल की एंट्री नहीं लेना है। जब इस लेवल के ऊपर अप्रॉक्सीमेट 15 मिनट सस्टेन कर जाती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और ये एक टारगेट के लिए जा सकते हैं। अब जो बैंक निफ्टी के अंदर इंपॉर्टेंट सपोर्ट निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है फर्स्ट सपोर्ट 44,426 का और दूसरा सपोर्ट निकल के आ रही है 44,300 का। ये दो टारगेट के लिए आप लोग जा सकते हैं। अब मान लीजिए अगर कल के दिन बैंक निफ्टी फ्लैट खुलने के बाद और इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है तो यहाँ पर आप लोग दो टारगेट के लिए जा सकते हैं। पहला टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है 44,300 का, दूसरा टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है 44,220 का। यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग सेफली जा सकते हैं। फिन निफ्टी के अंदर बिल्कुल ध्यान से देखिए, अगर कल के दिन इस जोन के अंदर फिन निफ्टी खुलती है तो आप लोगों को यहाँ पर कॉल और पुट के चक्कर में नहीं पड़ना है, नहीं तो आप लोग यहाँ पर ट्रैप के अंदर फंस जाओगे और बढ़िया से यहाँ पर आप लोगों का तगड़ा लॉस हो सकता है। तो इस जोन के अंदर आप लोगों को यहाँ पर ट्रेड नहीं करना है। जोन है हमारा यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 19,840 से लेकर के 19,760 के बीच में अगर ट्रेड करती है कल के दिन फिन निफ्टी तो आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल भी कॉल और पुट के चक्कर में नहीं पड़ना है। अब मान लीजिए अगर कल के दिन फिन निफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेती है, 19,840 के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेती है, तो आप लोगों को यहाँ पर वेट करना है। जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेस करने आती है तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और 50 पॉइंट टारगेट के लिए जा सकते हैं। मान लीजिए अगर कल के दिन फिन निफ्टी गैप डाउन खुल जाती है, इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुलती है, 19,760 के नीचे गैप डाउन खुल जाती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर सिर्फ रिट्रेसमेंट पर ही एंट्री लेना है। तो आशा करता हूँ nifty50, बैंक निफ्टी और फिन निफ्टी की सारे लेवल आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये अच्छे तरीके से मार्क कर लें ताकि आप लोगों को कल के दिन कामकाज आ सकती है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।